उन गानों को भी तो लोगों के सामने आना है, मगर चिकनी चमेली या जले भी तक तो ठीक है, मगर साला, आइला, माइला जो हमारे महराष्ट में बहुत लाइट दर्जे की जो गालियां है, फूग तो गानों में नहीं आनी चाहिए, जो आ रही है, और सबसे बड़ा उसका अपने बच्चों को आने वली पौद को, अमारी जनरेशन को, हम लोग क्या दे रहे हैं, हमारा कल्चर सिखा रहे हैं, कि इस तरह का कल्चर हम लोग लग लाद रहे हैं उनके उनके उपर, इसका डर लगता है. तो इसमें हुआ क्या है, यह इंटरनेट ने आकर के धूम मचाई है, क्लासिकल गाईकी की जो तरभियत, ट्रेनिंग या प्रशिक्शन होता था, उसकी कमी आ गई है, या लोगों को अब सुनने की ताभ ही नहीं है, क्या हुआ क्या है? लोगों की पसंद बदली है, वो इसलिए क्योंकि उनके उपर लादा गया हुआ है, तिक की एक कोई चीज चलती है, तो सबकी आखे उसके उपर चली जाती है, जो हमारे मेकर्स है, हमारे मुजिक डिरेक्टर्स है, तो वो भी उनकों की फला, चमेली जैसा गाना बनाओ, ज जात्तर अलग अलग जलेभिया आ गई, तो रस बल्ले हैं, या घुलाब जामन है, उनके तरफ धान रहे हैं, जिसवर्टर्स हुआ होते हैं, पड़ी खुशनसीबी है, पद्मा जी, आप भी यहां पर सुवेश जी के साथ साथ हैं, आप भी खुद गुलुकारा हैं, आप इंटरस्टिंग सवाल हो गया परएयार आप बताएंगे यहारलि मुझे सुनते होंगे एक डॉल्फ cách कहा देखते हूं फेलिय • यह • अधिम हैं टी persönडिय को हैं शॉॉब एदिकेशन विल्व परदी दिनूंको पॉज सुनते हे इ94की मेरे कि isn't it तानपुरे दिखते रहते उनको, और जैसे ही जगते हैं, सबसे पहले मुहादो के आइपड पे तानपुरा लगाते, पहले महारिया शुरू होता है, फिर स्टूदेंस के साथ चार तानपुरे लगा के उनका यह रोज की महफिल है हमारे गर में, तो यह माहूल में मेरा क्या होना आप सोच लीजें, पद्मा जी साब कहा टकराएं, पद्मा को मैंने सबसे पहले हैं, यह हम एक दूसरे से टकराएं, क्योंकि बहुत चोटी थी है, और एड के जो जिंगल्स होते हैं, वो गाने आया करती थी, उन दिनों मैं भी नया नया था, काफी जिंगल्स आया कर अच्छा खासा उसमें अमदनी पे अच्छी को थी, शॉट टाइम में, तेजी से कमाई होते हैं, वहां पर यह भी गाने आया करती थी, यह कुल छोटी सी, तो मैं आते जाते, कभी-कभी अपनी मां के साथ आती थी, क्या मालूम यह आगे जाके मेरी बीवी बनने आए, तो छोटी बच्ची थी नाक वगड़के में, कितने अच्छी नाक है तुमारी, अच्छा पीर मेरी सासुजी बोलती है कि घर जाके तुमारी नकल उदाती है, कैसे चलते हो तुम, तो सड़नली एक दिन इसकी मम्मी इसको लेके आई, हमारे पास गाना, तब मेरे गुरु जी, मेरे उस्ताजी थे दुनिया में, तो उनसे सीखने के लिए लाई थी, तो पहली मुलाकत हमारी, वो बिल्कुली छोटी थी, मरे गाज़े, 6-7-7 साल की थी, अच्छा, अब भी सारा का सारा बल जोर आपका, इनके छोटे होने पर है, लेकिन आप तो यह बहुत बढ़ी है, बहुत बढ़ी है, बढ़ी होकर कैसी लगती है, बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि बहुत सारी चीजे उनसे सीखने को मिलती है, मुझे, मैं अगर आपको अविगत में लिए चलो, माजी में, जो जो जिंगल मिलकर के गाया हो, उस दौर कभी आप लोग ने द्वेक किया मिलकर के कोई चीज गाया है, कभी कुछ गाया है, अगर मैं इस फटिय पूछो, कि ऐसी क्या चीज़ है, जो आप दोनों को भाती है, मलको लगाती है, तो कोई गीत, कोई एक यो दो बोल मिलकर के गाया है, तुम से मिलके, ऐसा लगा, तुम से मिलके, अर्मा हुए पूरे मिलकर के, आय मेरे जाने वफा, तेर, मेरे, मेरे, तेरे, एक जाने है, साथ तेरे रहेंगे सदा, तुम से नहोंगे जदा. तो आपको जो स्वर है जो आवाज है वह अपने आप से ही रूह को बांग जेती है आपको इसास हो गया होगा तालिया बजिए अचा पक्सानी सिंगर भारत में आकर के काफी लोगप्रीय हो जाते हैं बड़े मशूर हो जाते हैं यह क्या को खास बात है यह वागी वहां पर भारत में ऐसे उसके कदरदान बैठे में समझने वाले बैठे में के इन पाकिस्तानी सिंगर्स को बड़ी जगा दिया है भारत में हर आर्टिस्ट को गले से लगाया जाता है सबसे पहले तो यह बात है और गायक जो है वहां के जैसे अभी खासाब को भी आपने सुना और मैं सुनता भी आ रहा हूं उनको सलामत अलीखां साथ मेरे सिराने टेप एक लगाई रहता था और चुकि मैं पट्याला घराने का शागीर्द हूं तो वह गायकी तो वैसी हमारे घराने में तो गले से लगाने से का मेरा इसमें मकसक यह है कि बहुत प्यार करते हम लोग और आवाज लेग साथ ऐतनी कुपसारत तनी पक्की तो अजय से अभी राहम जी हमेरे बहुत हो गाते हैं आपकर अतीफ अस्लम भी बहुत गाते हैं इनके फटे लिखा साब के जो फोते हैं शवकत जी हो भी बहुत गाते तो और गाने उनके बबूल भी भी बहुत हैegar व तो लोग भी हम इस तरफ आके अगर हम बच्चों को बोल सकते हैं तो वो भी हमको रिकॉर्ड करेंगे तो ऐसा है लगे कि वो भी हमको गले से लगाते हैं अगर मैं आपसे बूछ हूँ के कासurg नडेश पकिसानी स訂閱 क्लिए क्या पेगाम है जिसते के लोग आपको बहुत जानते हैं बहुत सनते रहते हैं । olunकी क्या कहिए गाने के लिए वहां अपणे करते हैं सब और और नई जेनरेशन हमारे बात की 午 जो हूए है बहुत ही जहीन, तयार और मेहनती है और बहुत अच्छा उनका भी बहुत अच्छा फ्यूचर है इसी तरह मेहनत करते रहें स्वेज जी, कदमा जी, काश मेरे पास समय होता, ताइम होता, आज मैं आपको लड़ियों की तरह पिरोए रखता और आपके साथ शाम भिताता आपके समय बति काला हुमारी बहुत बहुत अच्छा बहुत बहुत अच्छा अच्छा परीमें धरीमें आपके समय होता है